नमस्कार दोस्तों, आज है 11 अक्टूबर 2021। राष्ट्रीय संस्करण दैनिक जागरण से संबंधित जितना भी इंपॉर्टेंट न्यूज है सारे न्यूज़ को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और जिस न्यूज़ को दैनिक जागरण कवर नहीं करता है उस न्यूज़ को हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। साथ में आज जो है हम लोग बायोलॉजी का क्वेश्चन जोड़े हैं, ठीक है, बायोलॉजी का क्वेश्चन जोड़े हैं, तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। साथ में इसका पीडीएफ के लिए आप लोग Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पहला इंपॉर्टेंट न्यूज है कि आतंकियों से गठजोड़ में 670 हिरासत में 4 गिरफ्तार। ये जो आपको बताए थे कि जम्मू कश्मीर में जो है लगातार जो हिंदू हैं उन पर अटैक किया जा रहा था, तो जिस पर भी जो सेना थी उसे शक लगा उन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ में जिस स्कूल में जो है आपको याद होगा कि एक प्रिंसिपल को और एक शिक्षक को गोली मार दी गई थी, तो उस जो स्कूल से भी दो टीचर को गिरफ्तार किया गया है, ठीक है। तो ये सरकार का अच्छा कदम है कि जिस, जिस पर भी शक लग रहा है उसको गिरफ्तार कर लिया जा रहा है। और गिरफ्तार करने के बाद ये जानकारी भी लगी कि इन सभी को आदेश जो है आईएसआई से मिला था, ठीक है। इन सभी के जो आदेश कहाँ से मिला था, आईएसआई से इन सभी को आदेश मिला था, ठीक है। तो सरकार जो है इस पर कार्रवाई कर रही है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज है कि सरकार का दावा कोयले की कमी से नहीं होगा बिजली संकट। तो अच्छी बात है, सरकार का दावा है तो अच्छी बात है अगर बिजली की संकट नहीं होगी तो, लेकिन ये बात 100% सही नहीं है। उत्तर प्रदेश के जो बहुत से बिजली घर हैं कोयले के कारण बंद के कगार पर आ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि साथ में अच्छा यहाँ पर इन मंत्री के बारे में याद रखिएगा कि कौन मंत्री हैं। याद रखिएगा कि जो बिजली मंत्री हैं आर के सिंह है, ठीक है। बिजली मंत्री कौन है, आर के सिंह, पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारत के पूर्वी लद्दाख से सैनिकों की शीघ्र वापसी पर दिया जोर। कोर कमांडर स्तर की तेरहवें दौर की जो है वार्ता चीन की तरफ मोल्डो सीमा बिंदु पर हुई है। साढ़े आठ घंटे चली बातचीत। लेफ्टिनेंट जनरल पीजी के मेनन भारत की तरफ से शामिल हुए थे। इसमें आपको याद रखना है कि किस किस मुद्दे पर बातचीत किया गया है। तो जो भारत के द्वारा बोला गया कि जो पेट्रोलिंग पॉइंट पंद्रह है, आप देखिए लिखा हुआ है पेट्रोलिंग पॉइंट पंद्रह से जो है सैनिकों की वापसी का काम पूरा करने पर बातचीत किया गया है। साथ में एक देपसांग है, देव देपसांग, जो देपसांग इलाका कहाँ पर है, तो जो लद्दाख है उसके पूरब में वहाँ पर तनाव बढ़ा हुआ है, तो उस तनाव को कम करने का भी प्रयास किया गया है। साथ में जब ये बैठक हुई तो इससे जानकारी मिला कि जो चाइना के सैनिक हैं ये उत्तराखंड के बाराहोती, उत्तराखंड के जो है बाराहोती सेक्टर में भी, बाराहोती सेक्टर में भी जो है इनके द्वारा घुसपैठ किया गया था। साथ में अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भी जो है जो चीन के सैनिक हैं इनके द्वारा घुसपैठ किया गया था। तो दो क्षेत्रों में इनके द्वारा घुसपैठ किया गया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि पड़ोस पहले मंत्र के साथ भारत ने दोबारा शुरू किया वैक्सीन का निर्यात, ठीक है। तो जो वैक्सीन है उसका निर्यात भारत के द्वारा दोबारा शुरू कर दिया गया है और किस योजना के तहत, तो वैक्सीन मैत्री के तहत, ठीक है, वैक्सीन मैत्री के तहत नोट कर लीजिएगा। और किन किन देशों को वैक्सीन दी गई है तो आपको याद रखना है ईरान को, यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, जो पड़ोसी देश कौन कौन है, म्यांमार, बांग्लादेश, नेपाल और ईरान को जो है दस दस लाख जो है दस दस लाख जो है कोविड कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन भेजा गया है, ठीक है। दस दस लाख कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन भेजा गया है। जो आपके ये वैक्सीन है सब मेड इन इंडिया है और इसमें कौन कौन सा वैक्सीन भेजा गया है, तो कोविशील्ड और को कोवैक्सीन भेजा गया है, ठीक है। साथ में आपको याद रखना है कि कि एक है कोवैक्स, ठीक है, कोवैक्स नोट कीजिएगा। कोवैक्स क्या है, तो संयुक्त राष्ट्र का एक कार्यक्रम है। कोवैक्स क्या है, संयुक्त राष्ट्र का एक कार्यक्रम है जिसके तहत जो है गरीब और कमज़ोर देशों को जो है वैक्सीन मुहैया कराई जाती है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा। साथ में आपको याद रखना है कि जब भारत जब अपने पड़ोसी देश से उनको वैक्सीन नहीं दे रहा था तो वैक्सीन कहाँ से मंगवा रहे थे, तो चाइना से मंगवा रहे थे और सीनो फार्मा नाम की सीनो फार्मा नाम की वैक्सीन मंगवा रहे थे। लेकिन जो सीनो फार्मा नाम की वैक्सीन है इन पर जो हमारे पड़ोसी देश हमारे पड़ोसी देश हैं उन सभी को विश्वास नहीं था। लेकिन जो भारत के कोविशील्ड और कोवैक्सीन है उन पर जो हमारे पड़ोसी देश हैं उन सभी को विश्वास है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ देखिए। नेक्स्ट न्यूज़ है कि खाद्य तेल की महंगाई पर काबू पाने को सरकार ने उठाई सख्त कदम। सरकार के द्वारा बोला गया है कि तिलहन वे खाद्य तेलों पर जो है 31 मार्च तक सटीक सीमा लागू, मतलब कि अब कोई भी जो है कालाबाजारी नहीं कर सकता है। कब तक? इकतीस मार्च इकतीस मार्च 2020 तक जो है सरकार के द्वारा बोल दी एक सीमा तय कर दिया जाएगा कि इस सीमा से ज़्यादा कोई भी बिजनेसमैन जो अपने स्टॉक में माल नहीं रख सकता है तेल का, ठीक है, क्योंकि तेल का दाम आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, इसीलिए एक साल में जो है तैंतालीस फीसद बढ़ चुका है सरसों तेल का दाम, जो यहाँ पर आप लोग खरीदते होंगे एक सौ बीस रुपये में, आप सीधे खरीदते हैं एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे रुपये में, ठीक है। उसके बाद है कि बोर्ड परीक्षा पास करना अब होगा आसान, तो इसे आप लोग पढ़ सकते हैं कि दो हज़ार जो दो हज़ार पच्चीस तक जो है बोर्ड परीक्षा में सोच आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, तो सही बात है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा जो है रट्टा मार क्वेश्चन होता है, उसके कारण जो होता है कि जो ओरिजिनल स्टूडेंट है उनका जो क्वालिटी है निखर के सामने नहीं आ पाता है, और जो रट्टा मार होते हैं वो रट रट के जो बहुत ज़्यादा नंबर ले आते हैं, ठीक है। तो उस चीज़ को कम किया करने का प्रयास किया जा रहा है। और देखिए रट्टा मार लेंगे तो ठीक है, एग्जाम के बोर्ड में रट्टा मार लेंगे, लेकिन जो कंपटीशन होगा वहाँ पर तो रट्टा नहीं मार पाएंगे ना, तो उससे क्या होता है कि पढ़ा लिखा बेरोजगारी की संख्या बढ़ने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज है कि परमाणु हथियार से लैस पोत कार्ल विंसन आएगा भारत। ये किस लिए भारत आ रहा है, तो आपको नोट कर लेना है कि मालाबार एक्सरसाइज में शामिल होने के लिए आ रहा है। मालाबार एक्सरसाइज में कितने देश हैं, तो चार देश हैं। कौन कौन देश है? अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है और कौन है, जापान है, ठीक है। चार कंट्री हैं। क्वाड में भी आपके चार कंट्री नोट कर लीजिएगा, अब एग्जाम में पूछा ही जाएगा, क्वाड जरूर पूछा जाएगा आपसे कि क्वाड में कितने कंट्री हैं, या तो फिर आकस के बारे में पूछा जाएगा आकस में कितने कंट्री हैं, तो आकस में नोट कर लीजिएगा। आकस में आपके ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, यूएसए है और आपके इंग्लैंड है, ब्रिटेन, ठीक है। तो तीन कंट्री आपके आकस में नोट कर लीजिएगा। क्वाड भी नोट कीजिएगा और आकस भी नोट कीजिएगा। जो आपकी ये मालाबार एक्सरसाइज है, मालाबार एक्सरसाइज का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा तो नोट कर लीजिएगा। जो मालाबार एक्सरसाइज है इसका आयोजन आपके बंगाल की खाड़ी में किया जाएगा, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में किया जाएगा। और कब से कब तक इसका आयोजन होगा तो 12 से 15, ठीक है, 12 से 15 अक्टूबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और इसमें आपको याद रखना है कि जो यूएसए का परमाणु हथियार से जो लैस पोत है कार्ल विल्सन, कार्ल विल्सन इसमें शामिल होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन के तहत जो है 43% घरों में नल से जल की आपूर्ति हो रही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, नल से जल की आपूर्ति हो रही है। जल जीवन मिशन के तहत जो है सरकार का उद्देश्य है कि 2024 तक जो है सभी घरों में जो है नल से जल पहुंच जाए, नल से जल पहुंच जाए, बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और सरकार के द्वारा बोल, बोला जा रहा है कि अभी जो है 43% जो घरों में है नल से जल पहुंच रहा है। साथ में इसमें जो है कुछ स्टेट और स्टेट और यूनियन टेरिटरी जो होते हैं केंद्र शासित प्रदेश, उनके द्वारा जो है 100% इसका लक्ष्य प्राप्त कर लिया गया है। तो 7 स्टेट या केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो कौन कौन है नोट कर लीजिएगा। पहला आपके है गोवा, ठीक है, पहला आपके गोवा राज्य है, तेलंगाना दूसरा भी राज्य है, उसके बाद अंडमान और जो निकोबार है ये आपके केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद पुडुचेरी ये भी आपके केंद्र शासित प्रदेश है। आपको बताना कि जो पुडुचेरी है उसमें कितने डिस्ट्रिक्ट हैं और जो डिस्ट्रिक्ट है किस किस राज्यों में है, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है कि दादरा और नागर हवेली, ठीक है, उसके बाद दमन और दीव, ठीक है, दमन और दीव, उसके बाद हरियाणा, ठीक है। इन 7 राज्यों के बारे में आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि सबकी सुनते हैं उसके बाद फैसला लेते हैं प्रधानमंत्री मोदी, ये किसके द्वारा बोला गया है तो अमित शाह के द्वारा बोला गया। अमित शाह कौन है तो अमित शाह जो हैं अभी भारत के गृह मंत्री हैं, भारत के गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री दोनों हैं, ठीक है। प्रथम बार जो है आपके प्रधानमंत्री जो सॉरी जो आपके प्रधान प्रधानमंत्री मोदी जो हैं मुख्यमंत्री कब बनते हैं, जो प्रधानमंत्री मोदी हैं प्रथम बार जो है मुख्यमंत्री कब बनते हैं तो 2001 में जो है प्रथम बार गुजरात के मुख्यमंत्री बनते हैं, इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज है कि अकेले रहना चाहती हैं आधुनिक भारत की महिलाएं, सुधाकर के द्वारा बोला गया। सुधाकर कौन है तो कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री हैं। इनके द्वारा बोला गया कि जो आधुनिक महिलाएं हैं वो अकेले जीवन जीना चाहती हैं, ठीक है। अगर वो महिला समाज के दबाव में आकर शादी भी कर लेती हैं, ठीक है, जो आधुनिक महिलाएं हैं, तो आपको याद रखना है कि जो आधुनिक महिलाएं हैं खुद से अपने बच्चे को जन्म देना नहीं चाहती हैं, ठीक है, खुद से अपने बच्चे को जन्म देना नहीं चाहती हैं। वो क्या करती हैं कि जो किराए जो किराए का कोख होता है उसको बोलते हैं सरोगेसी, सरोगेसी ज़्यादा चाहती हैं, ठीक है, मतलब खुद से अपने बच्चे को जन्म देना नहीं चाहती हैं और सरोगेसी मदर बनना चाहती हैं, ठीक है। साथ में इनके द्वारा बोला गया कि हर जो भारत का आपके सातवां व्यक्ति है लगभग आपके अवसाद का शिकार है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ देखिए, इंटरनेट मीडिया का ठप होना घातक। पिछले दिनों जो है फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम जो है छः घंटे के लिए ठप पड़ गया था। इंटरनेट मीडिया के यह मंच जो है मनोरंजन के अलावा जो होता है कामकाजी दुनिया को संजीव बनाए रखने के टूल के तौर पर भी विकसित हो गए हैं, इसलिए इनका ठप होना पूरे विश्व के लिए एक अहम खबर बन जाती है। देखा जाए तो इंटरनेट पर निर्भर हो चुकी दुनिया को पीछे लौटाना अब मुमकिन है। आपसे अगर कोई फ़ोन छीन लेगा तो आप रह पाइएगा, बहुत मुश्किल है। ऐसे में कामकाज, ऐसे में एकमात्र रास्ता यही है कि इंटरनेट का संचालन जो है आ रही बाधाओं को, जो भी अगर इंटरनेट में जो संचालन करने में जो भी समस्याएं आ रही है उसे दूर करने का प्रयास किया जाए। ये नहीं कि हम अब से जो है दस साल बीस साल पीछे बिना इंटरनेट की दुनिया में जीने लगे, नहीं, अब उसे ठीक किया जाए, क्योंकि सारा कुछ जो इंसान की एक तरीके से आजीविका है इंटरनेट के माध्यम से ही चल रही है, ठीक है, बहुत से लोगों की। नेक्स्ट क्या है कि भारतीय कंपनियों ने नौ महीनों में आईपीओ से जुटाए तीन पॉइंट सात अरब डॉलर, ठीक है। तो आपको जानना है आईपीओ क्या होता है, तो आईपीओ, ठीक है, आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, इसे क्या बोलते हैं समझ लीजिए। जब कंप-, कोई भी कंपनी जब होता है अपने समान स्टॉक या शेयर, शेयर समान स्टॉक या शेयर जो है पहली बार जनता के लिए, जनता के लिए ओपन करता है, ठीक है, मतलब कि जन, जनता उसकी किसी भी कंपनी के जो शेयर पहली बार खरीदती है उसे बोलते हैं आईपीओ। इसे क्या बोला जाता है, आईपीओ बोला जाता है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। फिर से बोल देते हैं, जब किसी कंपनी द्वारा जो है अपने शेयर को पहली बार जनता के सामने रखा जाता है उसे आईपीओ बोला जाता है, ठीक है। इसे इतना आपको याद रखना है, और ये भी इसे याद रखने की ज़रूरत नहीं, बस ये डाटा जान लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि रिलायंस एनर्जी ने, रिलायंस एनर्जी ने जो है आरईसी सोलर का अधिग्रहण किया है। तो ठीक है, इंपॉर्टेंट से नोट कर लीजिएगा कि रिलायंस एनर्जी लिमिटेड ने जो है आरईसी एक सोलर कंपनी है उसका अधिग्रहण कर लिया है, और अधिग्रहण कितना में हुआ है तो नोट कर लीजिएगा सतहत्तर पॉइंट एक करोड़ डॉलर में, ठीक है, सतहत्तर पॉइंट एक करोड़ डॉलर। अगर उससे रुपया में बोला जाए तो संतावन हज़ार नौ सौ बानवे पॉइंट छः चार करोड़ रुपया में इसका सौदा हुआ है। ऐसा नोट कर लीजिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट है कि अब एयर इंडिया की सब्सिडरी कंपनियों का होगा मोनेटाइजेशन। मोनेटाइजेशन क्या होता है आपको पता है? मोनेटाइजेशन मान लीजिए कि यहाँ पर एक रोड है, ठीक है, सरकार किसी प्राइवेट कंपनी को बोलेगी कि आप जो है एक वर्ष के लिए ये रोड हमसे ले लीजिए और इसके बदले में आप हमें 20 करोड़ रुपया दे दीजिए, ठीक है। तो जो प्राइवेट कंपनी है क्या करेगा, एक साल के लिए यहाँ पर से अपना टोल वोल वसूलेगा, ठीक है, जो उसे वसूलना है। तो 20 करोड़ दिया तो अपना जो भी पैसा अपना कमाना है कमा लेगा। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो सरकार है मोनेटाइजेशन में क्या होगा कि सरकार जो है सिर्फ इसे चलाने के लिए दी थी, प्राइवेट कंपनी को सरकार इस रोड को सिर्फ चलाने के लिए देती है और मालिकाना हक जो है सरकार ही के पास होता है, ठीक है। तो इसमें भी, इसमें भी क्या है कि अब एयर इंडिया की सब्सिडी कंपनियों का होगा मोनेटाइजेशन। तो एयर इंडिया के चार सब्सिडी कंपनी है, कौन कौन है नोट कर लीजिएगा। पहला है air India transport services limited, ठीक है, और दूसरा है एयरलाइन एलाइड सर्विसेज लिमिटेड, और तीसरा है air India engineering services limited, और चौथा है hotel corporation of India limited, ठीक है। इन चार कंपनियों क्या होगा, मोनेटाइजेशन होगा। क्या होगा, मोनेटाइजेशन। आपको समझा चुके हैं मोनेटाइजेशन क्या होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है बीपीएससी के लिए कि बिहार के छः जिलों के भूजल में मिला यूरेनियम, बढ़ी चिंता। तो बिहार के किन छः जिलों में जो यूरेनियम मिलता है पानी में, तो आपको नोट कर लेना है। भूजल क्या होता है, जो आपके ग्राउंड वाटर है, ठीक है। तो छः जिले का नाम लिखिएगा। पहला पटना है, दूसरा आपके नालंदा है, तीसरा नवादा है, चौथा सारण है, पांचवा सिवान है और छठा आपके गोपालगंज, ठीक है। इस छह जिले के बारे में आपको याद रखना है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार जो है एक लीटर पानी में जो है एक लीटर पानी में तीस माइक्रोग्राम से ज़्यादा जो है आपके यूरेनियम नहीं होना चाहिए। लेकिन बिहार में है कितना, ये जो छः जिला है वहाँ पर आपके पचासी पचासी माइक्रोग्राम से ज़्यादा आपके यूरेनियम मिला हुआ है, ठीक है। साथ में आपको याद रखना है कि जो यूरेनियम है ये क्या नुकसान करेगा, तो किडनी और कैंसर जैसी बीमारी पैदा कर सकता है यूरेनियम, ठीक है। साथ में आपको याद रखना है कि जो बिहार में गंगा नदी है, बिहार में जो गंगा नदी है, तो जो गंगा नदी के आसपास डिस्ट्रिक्ट हैं उनके जो आपके पानी है, भूगर्भीय पानी मतलब कि जो ग्राउंड वाटर है उसमें ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो नोट कर लीजिएगा आर्सेनिक, ठीक है। आर्सेनिक की मात्रा ज़्यादा होती है। जो आर्सेनिक की मात्रा है आपकी बक्सर से लेके जो है भागलपुर जितने भी आपके गंगा किनारे डिस्ट्रिक्ट है उन सभी में पाया जाता है, ठीक है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। नेक्स्ट है कि ताइवान को झुकने के लिए मजबूर नहीं कर सकता चीन, ये किसके द्वारा बोला गया है, तो ताइवान की जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है साई इंग बेन के द्वारा, ठीक है। इनका राष्ट्रपति का नाम नोट कर लीजिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय दिवस पर ताइवानी राष्ट्रपति साई का करारा जवाब दिया गया है किसको, चाइना को, ठीक है।
इसमें आपको याद रखना है कि जो आपके ताइवान है, ठीक है, ताइवान को कितने, दुनिया के कितने देश जो है ताइवान को देश मानते हैं, तो 15 देश। भारत जो है ताइवान को देश नहीं मानता है। भारत वन चाइना पॉलिसी को मानता है। वन चाइना पॉलिसी के तहत जो है ताइवान जो है चाइना का ही एक पार्ट है, ठीक है। इसमें आपको याद रखना है कि जो ताइवान है कब स्वतंत्र हुआ था, तो उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में जो है ताइवान स्वतंत्र है। उन्नीस सौ उनचास से ताइवान स्वतंत्र है और ताइवान में लोकतंत्र की सरकार है, ठीक है, लोकतंत्र की सरकार है, इतना आपको याद रखना है। और डेली आपको ताइवान का लोकेशन तो हम दिखाते हैं, साथ भी दिखा देंगे। नेक्स्ट है कि अफगानिस्तान के 3 प्रांतों में लड़कियां भी जाने लगी स्कूल, तो इस, इस प्रांत को आप देख सकते हैं, ठीक है, जानकारी के लिए। और उसके बाद नेक्स्ट है कि वित्त मंत्रालय को हस्तांतरित किए गए 1.8 करोड़ डॉलर, ठीक है, कितना 135 करोड़ रुपये जो है वित्त मंत्रालय के द्वारा जो है तालिबान सरकार के वित्त मंत्रालय को ट्रांसफ़र किया गया। ये पैसा कौन है, तो ये पैसा एक तरीके से जो छापे में जब्त किया गया है, जो लोग छोड़ के भाग गए हैं अफगानिस्तान, तो वहाँ से, ठीक है, जो नेता के पैसा है ये सब सारा उन लोग का पैसा था, पैसा सोना सब ये सब था। उसके बाद नेक्स्ट है कि तालिबान ने 8 आईएस आतंकियों को किया गिरफ्तार, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट न्यूज़, देखिए नेक्स्ट न्यूज़ है कि बहिष्कार के बीच इराक में संसदीय चुनाव के लिए डाले गए वोट, ठीक है। तो जो इराक है, इराक में आपको याद रखना है कि जो सद्दाम हुसैन साहब थे कहाँ थे, इराक के ही थे। इनको 2003 में जो है सत्ता से हटा दिया जाता है। उसके बाद जो है पूरा इराक अस्थिर हो जाता है और पूरा इराक जो है अभी तक अस्थिर ही है, ठीक है। जो इराक है, इराक में इराक की राजधानी कहाँ पर है, तो बगदाद इराक की राजधानी है और जो दजला फरात नदी है इराक में ही बहती है। यहाँ पर आपके संसदीय चुनाव हो रहा है तो उसके लिए वोट डाला गया है, ठीक है, इसलिए चर्चा में है। साथ में आपको याद रखना है इराक के बारे में कि भारत सबसे अधिक तेल का आयात किस देश से करता है, तो इराक से करता है। पहला नंबर पर इराक है और सेकंड पर आपके यूएसए है और तीसरा पर आपके सऊदी अरब से। नोट कर लीजिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि इजराइल के दौरे पर पहुंची जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल, ठीक है। तो अभी कुछ दिन तक और जो है ये चांसलर रहेंगी, उसके बाद अपने पद ये छोड़ देंगी, ठीक है। तो आपको नोट कर लेना है कि जो जर्मनी है, जर्मनी के भी वर्तमान में चांसलर कौन है, तो एंजेला मार्कल है, ठीक है। उसके बाद है कि भारत ने मालदीव के साथ बहाल किया फ्री वीज़ा समझौता, तो जो भी मालदीव के लोग हैं भारत में आके फ्री आराम से आ सकते हैं, पर्यटन के लिए, आपके मेडिकल टूरिज्म के लिए सब आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो आपके मालदीव कहाँ पर है, तो ये आपके भारत है, ये श्रीलंका है, मालदीव देखिए यहाँ पर है, ठीक है। मालदीव यहाँ पर एक द्वीपीय कंट्री नोट कर लीजिएगा, हिंद महासागर में स्थित है। उसके बाद यहाँ पर पढ़, पढ़ सकते हैं कि पैराशूट जंपर को ले जा रही रूसी विमान दुर्घटना दुर्घटनाग्रस्त हो गई है और सोलह की मौत हो गई है। सिर्फ जान लीजिए कि ये घटना घट गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि पाकिस्तान को परमाणु बम देने वाले बदनाम विज्ञानी ए क्यू खान का निधन हो गया है। तो आपको याद रखना है कि जो आज पाकिस्तान में जो आपके न्यूक्लियर परमाणु बम दिया गया है वो इन्हीं के द्वारा दिया गया, ठीक है। इनका पूरा नाम है अब्दुल कादिर खान, अब्दुल कादिर अब्दुल कादिर खान के द्वारा, ठीक है। और इनका जन्म कहाँ पर होता है? तो इनका जन्म भारत में होता है 1936 में, भोपाल में होता है, ठीक है। भोपाल में इनका जन्म भारत में होता है, नोट कर लीजिएगा। इन इन पर क्या बदनाम इन पर लगता है? तो इन पर बदनाम लगता है कि ये जो है ईरान ईरान इनके जो पाकिस्तान के पड़ोसी है, और लीबिया और उत्तरी कोरिया को परमाणु जो हथियार की टेक्नोलॉजी है जो आपके अब्दुल कादिर खान के द्वारा ही दिया गया था। और जो अब्दुल कादिर खान है इनको पाकिस्तान में ही अपने घर में ही इनको एक तरीके से नज़रबंद कर दिया गया था, ठीक है। अब इनकी मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट है कि नेपाल में मंत्री ने दो दिन बाद ही देवा मंत्रिमंडल से दिया इस्तीफा। तो बस जान लीजिए जो नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है, तो शेर बहादुर देवा हैं और राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी हैं और राजधानी काठमांडू है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि शीतकाल के लिए बंद हुआ हेमकुंड और लोकपाल लक्ष्मण मंदिर के कपाट, ये कहाँ पर, मैंने किस राज्य में है, आपको याद रखना है, याद रखिएगा किस कहाँ पर है, ये आपके उत्तराखंड राज्य में। आपसे पूछा जा सकता है किस राज्य में है, उत्तराखंड राज्य में, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट न्यूज है खेल से कि जो आईपीएल आपके चल रहा है यूएई में, उसके फाइनल में पहुंच गया है चेन्नई सुपर किंग्स दिल्ली डेविल्स को हराकर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है वर्ल्ड कप से कि पुरुषों की टी ट्वेंटी विश्व कप में जो है पहली बार शामिल किया जाएगा डी आर एस का उपयोग, ठीक से नोट कर लीजिएगा, पहली बार शामिल किया जा रहा है डी आर एस का उपयोग। डी आर एस मतलब निर्णय समीक्षा प्रणाली है, ठीक है, निर्णय समीक्षा प्रणाली है। अगर किसी को कोई आउट दे देता है तो जो बल्लेबाज है उसे लगता है कि आउट नहीं है, तो बल्लेबाज जो है डी आर एस ले सकता है, डी आर एस ले सकता है, ठीक है। जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है 2021 का, इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो यू ए ई और ओमान में, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, यूएई, सऊदी अरब अमीरात और ओमान में इसका आयोजन किया जाएगा। जो वर्ल्ड कप है इसके विजेता को कितना पैसा दिया जाएगा, तो आपको नोट कर लेना है, बारह करोड़ रुपया दिया जाएगा, ठीक है, सोलह लाख डॉलर, सोलह लाख डॉलर मतलब बारह करोड़ रुपया दिया जाएगा। और जो उप विजेता है उनको कितना दिया जाएगा, तो उनको जो है उनको आपके बारह करोड़ है तो इसका आधा दिया जाएगा, उनको छः करोड़ रुपया दिया जाएगा उप विजेता को, ठीक है, इसे नोट कर सकते हैं। और कितने टीमें इसमें खेलेगी तो नोट कर लीजिएगा, सोलह टीमें इसमें जो वर्ल्ड कप है इसमें भाग लेगी, सोलह टीमें इस वर्ल्ड कप में भाग लेगी, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज है कि सुपर साइक्लोन से बंगाल में हुई थी लाखों की मौत आज ही के दिन। उन्नीस सौ सैंतीस में आज ही कलकत्ता कोलकाता में चक्रवात और भूकंप ने भीषण तबाही मचाई थी। कई बंदरगाह नष्ट हो गए थे, लाखों घर बर्बाद हुए और करीब तीन लाख लोगों की मौत की बात आपके सामने आती है, ठीक है। कोलकाता बोला जाता है पूरी तरीके से बर्बाद हो गया था उस समय। उसके बाद नेक्स्ट है कि कश्मीर घाटी में की गई पहली रेल सेवा की शुरुआत। पढ़ लीजिए 2008 में जो है आज ही कश्मीर घाटी में पहली ट्रेन को तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने श्रीनगर से नौगाम रेलवे स्टेशन से जो आपकी हरी झंडी दिखाकर इसका शुरुआत किए थे। उन्नीस सौ अंठानवे में इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी और ये प्रोजेक्ट कितना किलोमीटर लंबा है, तो छियासठ किलोमीटर ये प्रोजेक्ट आपके लंबा था, ठीक है। नेक्स्ट है कि आयरन की कमी से हृदय रोग का खतरा, ठीक है। तो इसे पढ़ सकते हैं कि हृदय रोगियों को जो है आयरन ट्रीटमेंट देने से हालात में सुधार में सुधार हो जाता है, ठीक है। तो इसे पढ़ सकते हैं आप लोग। और उसके बाद नेक्स्ट है कि यहाँ पर कि बेबी प्रोडक्ट्स में प्रयुक्त रासायनिक तत्व बच्चे के दिमाग विकास में आपके बाधक होते हैं। जो बहुत से जो माता पिता सोचते हैं कि बच्चे को पाउडर लगाएंगे, बहुत से जो होता है बहुत अलग, जो अलग अलग तरीके के उनको ला के पाउडर दिया जाता है, तो थोड़ा सावधान हो जाएं, बच्चे में बहुत सी समस्या आ सकती है उन केमिकलों के माध्यम से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि उल्टी रोकने की दवा कैंसर की, कैंसर में भी राहतकारी, तो इसे आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जिस न्यूज़ को कवर नहीं किया गया है Dainik Jagran के द्वारा, उस न्यूज़ को कवर करते हैं। पहला इसमें न्यूज़ है कि एडियूर मिर्च और कुट्टी कट्टूर आम को मिला है भौगोलिक संकेतक, तो नोट कर लीजिएगा एडू एडूर मिर्च और कुट्टी कट्टूर आम को जो है आपके जीआई टैग मिला है, तो किस राज्य का मिला है नोट कर लीजिएगा, केरल राज्य, केरल राज्य का जीआई टैग मिला, ठीक है, केरल राज्य का जीआई टैग मिला है, इसे आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि डॉक्टर जी सतीश रेड्डी को जो है रेड्डी को किया गया एएसआई द्वारा आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो कि आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो सतीश जी सतीश रेड्डी को, ठीक है। इसे पढ़ लीजिए कि astro, astronautical society of India द्वारा जो है, एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा जो है आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो जी सतीश रेड्डी को। जी सतीश रेड्डी कौन है, तो डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ठीक है, डीआरडीओ के अध्यक्ष, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और आगे लिखा गया है कि इन्होंने जो है भारत में अंतरिक्ष यात्रियों के प्रचार में उनके उत्कृष्ट आजीवन योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। साथ में पुरस्कार जो है 9 अक्टूबर 2021 को जो है U R Rao satellite centre Bangalore में आयोजित में दिया इनको गया है, ठीक है। और ये जो आपको बताया जा रहा है कि वह रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग के सचिव और डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ठीक है, तो इसे पढ़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि बाल रोग विशेषज्ञ वी एस नटराजन को मिला है वयोश्रेष्ठ सम्मान, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि वयोश्रेष्ठ सम्मान 2021 में किसे प्रदान किया गया है, तो वी एस नटराजन को। और किसके द्वारा प्रदान किया गया है, तो भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा, ठीक है, एम वेंकैया नायडू के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट है, इनके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है कि Vayalar Rama Varma memorial literary award से किसे सम्मानित किया गया है? तो बेन्यामिन को सम्मानित किया गया है, बेन्यामिन को। और उनकी किस बुक के लिए? तो मंथा लिरेरे ट्वेंटी कम्युनिस्ट वारसंगल के लिए, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि संजय भार्गव होंगे, संजय भार्गव होंगे जो है Starlink satellite broadband venture के प्रमुख होंगे, नोट कर लीजिएगा। कौन होंगे? भा-, संजय भार्गव होंगे जो Starlink satellite broadband venture के प्रमुख होंगे। इसे पढ़ लीजिए आप कि संजय भार्गव भारत में एलोन मस्क के, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, भारत में जो है एलोन मस्क के स्टार लिंक उपग्रह ब्रॉडबैंड उद्यम का नेतृत्व करेंगे भारत में, ठीक है। उन्होंने जो है इससे पहले एलोन मस्क के साथ जो है एक टीम के हिस्से के रूप में काम किया था, जिसने इलेक्ट्रॉनिक भुगतान फर्म पेपल, ठीक है, आपको पता है कि पेपल क्या है, पेटीएम की तरह ही है, पेपल की स्थापना की गई थी, लेकिन पेपल से वर्ल्ड लेवल पर आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद है कि भार्गव जो है 1 अक्टूबर 2021 से प्रभावी स्पेस एक्स में स्टार लिंक के देश निर्देशक के रूप में आपके शामिल हुए। अपनी पिछली भूमिका में भार्गव ने निवेश सलाहकार फर्म भरोसा क्लब की सह सह स्थापना और इसके अध्यक्ष भी रह चुके हैं, तो सब लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन पहला पॉइंट मेरे लिए इंपॉर्टेंट था। उसके बाद है कि सुचेता सतीश ने 120 भाषाओं में गाना गाकर बनाया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, ठीक है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। तो इसे नाम याद रखिएगा कि सुचेता सतीश ने, ठीक है, 120 भाषाओं में गाना गाकर क्या बनाई है, गिनीज रिकॉर्ड बनाई है, ठीक है। इसे आके आप लोग आगे पढ़ सकते हैं कि 19 अगस्त 2021 को जो है दुबई में भारतीय वाणिज्य दूतावास में आयोजित एक कार्यक्रम में प्रस्तुति दी गई थी और 7 अक्टूबर 2021 को जो है दुबई में प्रमाण पत्र और प्रशस्ति पत्र आपके प्राप्त किया गया है इनके द्वारा, ठीक है, आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि हायर के एरिक ब्रांगांजा को किया गया है आपके उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक और उपकरण निर्माता संघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त। बस आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है, बाकी कुछ भी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट न्यूज है कि भारत की पहली नॉन जीएम अनुवांशिक रूप से संशोधित हर्बिसाइड टॉलरेंट चावल की किस्में को जो है आधिकारिक तौर पर जारी कर दी गई। इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। चावल की किस्में का नाम क्या रखा गया है, तो पूसा 1979 रखा गया है और पूसा बासमती 1985 रखा गया है, ठीक है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों द्वारा इसे विकसित किया गया है। देखिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर शोर हो रहा है, ठीक है, क्योंकि शायद पूजा वूजा हो रहा है।
वह पारंपरिक प्रत्यारोपण की तुलना में जो है अधिक मात्रा में पानी बचा सकते हैं, जो धान है नया वाला, और उनको उगाने के लिए कम श्रम की आवश्यकता भी होगी, ठीक है, तो अच्छा है। उसके बाद नेक्स्ट है कि विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अक्टूबर को जो है विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या होता है? दुनिया भर के मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और शिक्षा का प्रसार करना इसका उद्देश्य होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि विश्व बेघर दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अक्टूबर को जो है विश्व बेघर दिवस मनाया जाता है, इसे नोट कर लीजिएगा। पहला विश्व बेघर दिवस कब मनाया गया था? तो 10 अक्टूबर 2010 को मनाया गया था। और इसका उद्देश्य क्या होता है? बेघर लोगों को बेघर लोगों की ओर ध्यान आकर्षित करना और इसके साथ ही समुदाय को बेघर लोगों की मदद करने के अवसर प्रदान करना इसका उद्देश्य होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि 2021-22 के लिए जो संसदीय अस्थायी समिति का पुनर्गठन कर दिया गया है, तो इसके अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो राज्यसभा राज्यसभा सदस्य बी विजय साई रेड्डी को जो है वाणिज्य पर संसदीय अस्थायी समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। बस आपको इतना नोट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आप मैप में देख लीजिए कौन सा देश आपके चर्चा में रहता है। तो सबसे पहले चर्चा में कौन सा देश रहता है? तो आपके रहता है चाइना और ताइवान। यहाँ पर देखिए ये ताइवान है, ठीक है, ये चर्चा में रहता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपके अफगानिस्तान चर्चा में रहता है, पाकिस्तान चर्चा में रहता है। इंपॉर्टेंट आपके इराक, तो इराक का आप मैप देख लीजिए, यहाँ पर इराक का मैप दिया गया हुआ आपको। यहाँ पर देखिए ये इराक है, ठीक है। तो इराक की सीमा किन किन देशों से लगती है, तो यहाँ नोट कर लीजिएगा, कुवैत से, सऊदी अरब से, ईरान से, टर्की से, सीरिया से, जॉर्डन से जो आपके इराक की सीमा लगती है। और जो आपके इराक में ही कौन सी नदी बहती है? दजला फरात नदी आपके इराक में ही बहती है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा। जो इराक है इसकी सीमा नोट कीजिएगा ध्यान से कि पर्शियन गल्फ से भी इसकी सीमा लगती है, ठीक है। बाकी आप यहाँ देख लीजिए ईरान है और ये आपके सऊदी अरब है, ये आपके कतर है। यहाँ पर देखिए एक छोटा सा देश होगा आपको यहाँ पर दिख रहा है, बहरीन है, ठीक है, उसे नोट कर लीजिएगा, बहरीन आपके एक छोटा सा देश है। उसके बाद वर्ल्ड कप का आयोजन ओमान में किया जाएगा और यूएई में किया जाएगा संयुक्त रूप से, इसे नोट कर लीजिएगा। ये गल्फ ऑफ ओमान है, यहाँ पर आपके भारत का चबाहार पोर्ट है ईरान में, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद देखिए पाकिस्तान के बारे में यहाँ पर दिया गया है, ये आपके पाकिस्तान है, ये आपके बलूचिस्तान है, बलूचिस्तान में ही पाकिस्तान में ग्वादर पोर्ट है, इसे नोट कर लीजिएगा। ये आपके सिंध प्रांत है, ठीक है, इसका प्रांत है कौन कौन देख लीजिएगा, इसका चार, चार प्रांत है। आप बिहार का मैप देख लीजिए कि बिहार के जो आपके छः जो ज़िले थे, छः ज़िले में जो आपके छः ज़िले के पानी में यूरेनियम की मात्रा मिली थी, ठीक है, छः ज़िले के पानी में यूरेनियम की मात्रा मिली थी। तो आप यहाँ पर जो बिहार के मैप हैं ऊपर से आप लोग देख लीजिएगा कि किसकी किसकी सीमा आपके नेपाल से लगती है, ठीक है, किन किन राज्यों की सीमा आपके नेपाल से लगती है, किन राज्यों की सीमा आपके पश्चिम बंगाल से लगती है, किस किन राज्यों की सीमा झारखंड से लगती है, इसे आप लोग जरूर देखिएगा। और साथ में यहाँ पर देखिए कौन मगध के क्षेत्र में आता है, कौन कोसी के क्षेत्र में आता है, इस पर बीपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, तो आप लोग जरूर देखिएगा इस चीज़ को, ठीक है।
ऐसे इसका मैप आपको हम Telegram group पर दे देंगे, ठीक है। उसके बाद आप बायोलॉजी का कुछ प्रश्न देख लीजिए। बीटी कल्चर के द्वारा बीटी कल्चर के द्वारा क्या उत्पादित किया जाता है? तो बीटी कल्चर के द्वारा जो है अंगूर का उत्पादन किया जाता है। उसके बाद है कि जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत जो है वृद्धावस्था एवं आयु वृद्धि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है जेरोंटोलॉजी के माध्यम से, ठीक है। वर्मी कल्चर में कौन सा कीट जो है प्रयुक्त होता है? तो केचुआ आपके प्रयोग प्रयुक्त होता है, ठीक है, केचुआ नोट कर लीजिएगा आप। पेडोलॉजी के अंतर्गत किस किसका वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है? तो पेडोलॉजी के तहत जो है मृदा का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। फूलों का अध्ययन को क्या कहते हैं? तो एंथ्रो एंथ्रोलॉजी बोला जाता है फूलों के अध्ययन को। कीटों का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंटोमोलो एंटोमोलॉजी, ठीक है, एंटोमोलॉजी बोला जाता है कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को। जनसंख्या एवं मानव जाति के आंकड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जनांक जनांकी कहलाता है, ठीक है, जनांकी, डेमोग्राफी कहलाता है, डेमोग्राफी कहलाता है। उसके बाद है कि जीवाश्म वनस्पति के अंतर्गत जो है पादप जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद है कि विभिन्न अगर नोट नहीं कीजिएगा तो आराम से सुन, कम से कम सुन लीजिएगा, ठीक है। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक जो अध्ययन होता है उसे बोलते हैं एंथ्रोलॉजी, एंथ्रोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। सब्जी का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ओलोरे ओलोरी कल्चर कहते हैं, ठीक है, ओलेरी कल्चर के तहत जो है सब्जी का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद है अस्थियों का अध्ययन विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो आपको नोट कर लेना है ओस्टियोलॉजी के तहत, ठीक है, ओस्टियोलॉजी के तहत। उसके बाद है सर्पों का अध्ययन किस वैज्ञानिक शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो नोट कर लीजिएगा सर्प सर्पेटोलॉजी, ठीक है, सर्पेटोलॉजी के तहत। उसके बाद है कि हाइड्रोफोनिक्स किससे संबंधित है? तो मृदा रहित पादप संवर्धन, ठीक है, मृदा रहित जो है मतलब मृदा में जो है पादप को नहीं उगाया जाता है, मृदा मृदा के मट्टी के बाहर पादप को उगाया जाता है, ठीक है। जंतु विज्ञान के अंतर्गत जो है किस जंतु का अध्ययन किया जाता है? तो जीवित व मृत दोनों प्रकार के जंतुओं का अध्ययन किया जाता है, नोट कर लीजिएगा जूलॉजी, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है कि जीव विज्ञान की शाखा और उसके जनक, तो जो जंतु विज्ञान है उसके जनक कौन है? अरस्तु हैं। और जो वनस्पति विज्ञान है उसके जनक कौन है? तो थियोफ्रेस्टस, ठीक है, थियोफ्रेस्टस हैं। उसके बाद है सूक्ष्म सूक्ष्म जीव विज्ञान के जो आपके माइक्रोबायोलॉजी के आपके जो जनक कौन है? तो लुई पास्चर हैं। और जीवाणु विज्ञान, ठीक है, बैक्टीरियोलॉजी के जो आपके जनक कौन है? तो रॉबर्ट कोच हैं, रॉबर्ट कोच हैं। प्रतिरक्षा विज्ञान, जो प्रतिरक्षा विज्ञान है उसके जनक कौन है? तो एडवर्ड जेनर, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट है कि वर्गिकी अथवा वर्गीकरण विज्ञान टेक्सोनॉमी, ठीक है, टेक्सोनॉमी का जो जनक किसे बोला जाता है? तो कैरोलस लिनियस को, ठीक है, कैरोलस लिनियस को बोला जाता है। उसके बाद है कि रुधिर परिसंचलन तंत्र, ठीक है, ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम के जनक किसे बोला जाता है? तो विलियम हार्वे को बोला जाता है। उसके बाद है साइटोलॉजी, कोशिका विज्ञान के जनक किसे बोला जाता है? तो रॉबर्ट हुक को बोला जाता है। उसके बाद आप नीचे आइए, कवक, जो कवक विज्ञान है इसके जो जनक किस, किसे बोला जाता है? तो एंटन डी बेरी को बोला जाता है, ठीक है, एंटन डी बेरी को बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पर नीचे नीचे आइए कि पादप शरीर क्रिया विज्ञान के जनक किसे बोला जाता है? तो स्टीफन हेल्स को बोला जाता है। आधुनिक वनस्पति विज्ञान, जो आधुनिक वनस्पति विज्ञान है उसके जनक किसे बोला जाता है? तो कैरोलस लिनियस को, ठीक है, कैरोलस लिनियस को। जो ब्लड ग्रुप है उसके जनक कौन है? तो का, कार्ल लैंड स्टीनर, ठीक है, कार्ल लैंड स्टीनर हैं। उसके बाद है कि अनुवांशिकी, जो अनुवांशिकी है उसके जनक कौन है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद नोट कीजिएगा कि आधुनिक अनुवांशिकी के जनक किसे बोला जाता है? तो टी एच टी एच मॉर्गन को, ठीक है, टी एच मॉर्गन को। भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान इंडियन पेलियो बोटनी, इसके जो आपके भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान के जनक किसे बोला जाता है? तो बीरबल साहनी को नोट कर लीजिएगा, भारत के इंपॉर्टेंट है बीरबल साहनी, ठीक है। उसके बाद है कि अनुवांशिकी अभियांत्रिकी के जनक कौन है? तो पार्ल वर्ग है, पार्ल वर्ग है। उसके बाद है शैवाल विज्ञान, तो विलियम हेनरी हार्वे, ठीक है, विलियम हेनरी हार्वे। बाकी यहाँ पर नीचे देखिए, उसके बाद है कि भारतीय इंडियन इकोलॉजी के जो आपके जनक कौन है? तो रामदेव मिश्रा है, रामदेव मिश्रा है। उसके बाद है कि औषधि विज्ञान, जो औषधि विज्ञान के जनक किसे बोला जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को, ठीक है, हिप्पोक्रेटस को बोला जाता है। उसके बाद है कि सूक्ष्म दर, दर्शकी माइक्रोस्कोपी, तो आपको याद रखना है कि जो माइक्रोस्कोपी है इसका जनक किसे बोला जाता है? तो इसका जो जनक है बोला जाता है एंटनी बान ल्यूवेन हॉक को, ठीक है, तो ल्यूवेन हॉक को बोला जाता है माइक्रोस्कोपी का जनक। उसके बाद है जीन चिकित्सा, जीन चिकित्सा के जो जनक कौन बोले जाते हैं? तो एडरसन को बोला जाता है, ठीक है। तो जितने भी देखिए इंपॉर्टेंट आपके आज के करंट अफेयर थे और साइंस थे, सारे को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। Thank you.